मौसम की मार के साथ ही संक्रमण के फैलने के लिए अनुकूल वातावरण बढ़ने लगा है। इसका सीधा असर स्वास्थ्य पर पड़ने लगा है। यही वजह है कि पिछले तीन चार दिनों से कोरोना वायरस का प्रसार भी तेजी से हुआ है। 24 घंटे के भीतर जिले में चौरासी पॉजिटिव मिले हैं। इनमें सिटी में छप्पन और ग्रामीण में 28 संक्रमितों का समावेश रहा। संक्रमित बढ़ने के साथ ही जिले में एक्टिव केस बढ़कर दो सौ चौहत्तर हो गए हैं। प्रशासन ने टेस्टिंग भी बढ़ा दी है। 24 घंटे में कुल पाँच सौ उनचालीस नमूनों की जांच की गई है। इनमें सिटी में चार सौ तिहत्तर और ग्रामीण के छियासठ नमूनों का समावेश रहा। फिलहाल दो सौ इकसठ लोग आइसोलेशन में रहकर इलाज करा रहे हैं।
उल्लेखनीय है कि nagpur में 11 मार्च 2020 को कोरोना का मरीज मिला था। पहली मृत्यु 7 अप्रैल को हुई थी। इसके बाद दो वर्ष तक कोरोना ने हलाकान किया। 31 अगस्त 2022 को जिले में 20 बाधित थे। इस बार जिले में 26 मार्च को 17 बाधित मिले थे। इसके बाद 29 मार्च को 22, 31 मार्च को 22, 1 अप्रैल को केवल nagpur में 25 मिले थे। 3 अप्रैल को 42, 4 अप्रैल को 33, 5 अप्रैल को 45, 6 अप्रैल को 63 और शुक्रवार को यह संख्या बढ़कर चौरासी हो गई है। डॉक्टरों का कहना है कि आने वाले दिनों में कोरोना और बढ़ने की संभावना है। इस बार बच्चों में भी अधिक प्रमाण में संक्रमण देखने को मिल रहा है। मौसम में बदलाव का सबसे ज्यादा असर बच्चों पर हो रहा है। बच्चे स्कूल जा रहे हैं, इस वजह से एक से दूसरे बच्चे में प्रसार जल्दी हो रहा है। तबीयत बिगड़ने पर बच्चों को स्कूल ना भेजें, वहीं लोग लक्षण दिखाई देने पर भीड़ वाली जगह पर जाने से टालें। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अक्सर अंसारी, INBCN NEWS nagpur।